अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको मैं capital smart city overseas prime block K के हवाले से अपडेट करूंगा। इससे पहले ऑन ग्राउंड वीडियो जो ब्लॉक के की थी वो मैंने अपडेट वीडियो बनाई थी और ये एरियल वीडियो है। इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा प्लॉट के साइजेस क्या हैं, डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है और उनकी लोकेशन क्या है। मैंने प्राइम ब्लॉक की ब्लॉक ए से लेके ब्लॉक जे तक इससे पहले वीडियोज़ पोस्ट कर दी हैं, जिसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट की ब्लॉक वाइज इस तरह वीडियोज़, जैसे मैंने पहले अक्टूबर महीने में मैंने बनाई थी ओवरसीज़ ईस्ट की, इसके बाद Overseas Prime की और Overseas Central की मैंने दो दिन पहले वीडियो पोस्ट कर दी थी, क्योंकि वहाँ ब्लॉक्स नहीं है प्रॉपरली, कोई मैप ब्लॉक पर लॉन्च नहीं है, तो जो कंपाइल्ड वीडियो थी तकरीबन छब्बीस मिनट की मैंने पोस्ट कर दी थी। अभी मैं प्राइम ब्लॉक की ब्लॉक वाइज वीडियो बना रहा हूँ, तो जिन मेंबर्स की ऑलरेडी लोकेशन चूजिंग हो चुकी है या आने वाले दिनों में आपने बैलेटिंग से पहले लोकेशन चूजिंग करनी है तो आपको उसमें काफ़ी ज़्यादा ये वीडियोज़ फैसिलिटेट करेंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं जी Overseas Prime Block K में किस साइज़ के प्लॉट्स हैं। Overseas Prime Block K में जो प्लॉट के साइज़ हैं वो है दस मरला के प्लॉट और ये मेन बुलेवर्ड के लेफ्ट साइड पे आते हैं। यानी if you are entering from the main Chakri road और जो एंट्रेंस रोड वन है उसकी लेफ्ट साइड पे जो दो ब्लॉक्स हैं, पहले एक ब्लॉक जे है और एक ब्लॉक के है, उस ब्लॉक की वीडियो है। और राइट साइड में जो ब्लॉक्स हैं उनका नाम है ब्लॉक जी और ब्लॉक एच। दोनों ब्लॉक्स तकरीबन जो है वो एटी नाइन्टी परसेंट डेवलप्ड हैं और लेफ्ट साइड पर जो ब्लॉक हैं उनकी डेवलपमेंट का स्टेटस ये है कि फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट डेवलप्ड हैं, बाकी एरिया नॉन डेवलप्ड है। आपको ऑन ग्राउंड जो एरियल फुटेज में नज़र आ रही है वीडियोज़, इसमें तमाम चीज़ें आपको क्लियर है, अंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि अभी इस लैंड पर डेवलपमेंट काम स्टार्ट नहीं किया गया। कुछ पार्शल पार्ट पे ब्राउनिंग का काम किया गया और वहाँ पे smart city की तरफ से जो एक रूम बना के सिक्योरिटी गार्ड्स के लिए एफ डी एच की ब्रांडिंग की जाती है उस पर वो भी हुई है कुछ पार्शल पार्ट पे, और बाकी पार्ट सारे का सारा नॉन डेवलप्ड और नॉन पोजेशनेबल है और अभी वहाँ पे ब्राउनिंग का काम का आगाज़ भी नहीं हुआ। Before going into the detail सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ जी गूगल अर्थ लोकेशन पे और मैप पे कि आपको तमाम चीज़ें वहाँ से एक्सप्लेन कर दूँ और उसके बाद एंडिंग में मैं आपको जो इसकी लोकेशन की प्रोज हैं वो एक्सप्लेन कर दूँगा। इस वक्त हम स्क्रीन पर capital smart city का जो मास्टर प्लान है वो देख सकते हैं और मास्टर प्लान में जो आज की video block overseas prime block K के हवाले से है, जिसका मैं आपको सिग्निफिकेंटली जो उसकी लोकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनती है। लोकेशन पॉइंट व्यू से आप उस पर आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकते क्योंकि एंट्रेंस रोड के साथ है और काफ़ी ज़्यादा छोटा ब्लॉक है, तो इसका बेनिफिट ये होता है कि छोटे ब्लॉक का इसको डेवलप करने में सोसाइटी को अगर लेट से इसको डेवलप करना चाहें फिर सब्जेक्ट टू कि इसकी लैंड अवेलेबल हो तो उसको मेरे ख्याल में एक से दो महीने का टाइम चाहिए, क्योंकि टोटल ब्लॉक में सिर्फ मेजर स्ट्रीट्स की बात की जाए तो सिर्फ दो स्ट्रीट्स ही हैं और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इस ब्लॉक में ऐसा कोई बड़ी एक्टिविटी रिक्वायर्ड नहीं है। अगर आपने सीवरेज का काम भी करना है तो तकरीबन आपको एक महीने का टाइम चाहिए। स्ट्रीट लाइट्स, फुटपाथ करेंगे, ये टोटल अगर सोसाइटी चाहे तो ब्लॉक पूरा मेरे ख्याल में तीन से चार महीने में डेवलप हो सकता है। आज की डेट में ये ब्लॉक है जो नॉन डेवलप्ड है। अगर हम इसके अपोजिट साइड में बात करें ब्लॉक जी की, तो वो इससे सिग्निफिकेंटली काफ़ी बड़ा ब्लॉक है, at least three to four times बड़ा है। अगर लेट्स से इस ब्लॉक की तीन स्ट्रीट्स हैं तो इस ब्लॉक की मल्टीपल स्ट्रीट्स हैं, स्ट्रीट्स के अलावा लेन्स भी हैं और एक लेन्स पे तीन तीन चार चार स्ट्रीट्स आती हैं, तो इस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा आप कह लें कि मुश्किल ब्लॉक है उसको डेवलप करना। अगर सोसाइटी ने within one year time frame उसको डेवलप कर लिया सारे ब्लॉक को और इवन उसके मेन रोड पर जो विलाज हैं उनकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई है, तो इस ब्लॉक को डेवलप करना भी कोई बड़ा तोप काम नहीं है। मेरे ख्याल में सोसाइटी इसको इटसेल्फ अपने ऑन पे जी ब्लॉक के बाद इसको डेवलप करना स्टार्ट करेगी। आज की डेट में हम लोकेशन की बात करें तो ये ब्लॉक के की ओवरऑल लोकेशन है। मैं गूगल अर्थ पर रख के आपको तकरीबन इसलिए चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ताकि क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाए। अच्छा जी, ये ऑन ग्राउंड बनता है आपका मेन आर जो एंट्रेंस रोड वन है आपके इस पॉइंट तक वो मुकम्मल कारपेटिंग है और इस रोड के आगे यहाँ तक प्रॉपर जो एस जो कह लें कि कॉम्पैक्शन काम है वो भी हो चुका है, प्रॉपरली लेआउट प्लान बन चुका है। अब ब्लॉक के की अगर बात करें तो ब्लॉक के तकरीबन फिफ्टीन परसेंट जो मैंने कुछ स्टॉल लैंड की लेवलिंग की बात की थी, ये गूगल अर्थ सैटेलाइट की अपडेटेड इमेजेस हैं। यहाँ पे कुछ, यहाँ पे थोड़े वाले थोड़े से पार्ट पे कुछ ब्राउनिंग हुई है, बाकी जितना पार्टी वाले पार्ट पे कुछ ब्राउनिंग हुई है, ब्लॉक एल में आता है। और इसके अलावा ब्लॉक के और ब्लॉक एल के पार्शल पार्ट के अलावा कोई डेवलपमेंट ऐसा सिग्निफिकेंट नहीं है ऑन ग्राउंड। ब्लॉक एल यानी कि ब्लॉक के के जो मैंने कहा था टेन से फिफ्टीन परसेंट डेवलप्ड है। ये लास्ट की चंद स्ट्रीट्स हैं, अगर मैं काउंट करूँ इनको, अगर मैं स्पेसिफिकली Overseas prime का मैप ऑन करूँ उसमें मैप्स प्लॉट्स वगैरह क्लियर हैं। ये बनती है आपकी जी स्ट्रीट वन बनती है और रोड फाइव बनती है, यानी जो मेन रोड की स्ट्रीट वन की बैक साइड बनती है। और ये थोड़ा सा एरिया है जो पार्शली डेवलप्ड है, यानी यहाँ पे ब्राउनिंग का काम हुआ हुआ है, बाकी जितना काम है अभी तक Overseas Prime Block K में नहीं हुआ। ऑन ग्राउंड आज जाके देख लें तो इसकी डेवलपमेंट ज़ीरो है। आने वाले दिनों में जब इसमें चेंजेस आएंगी तो इंशाल्लाह मैं उसके हवाले से भी डिटेल वीडियोस बना दूंगा। फॉर the time being आज की डेट में यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रही। अब देखते हैं इसी एरिया को, थोड़ा सा मैं आपको मैं जूम आउट करता हूँ गूगल और सैटेलाइट की इमेजेस को कि प्रीवियसली एरिया कैसा था और आज की डेट में एरिया कैसा है, और आने वाले दिनों में जो इसमें चेंजेस आएंगे इंशाल्लाह मैं उसके हवाले से भी टाइम टू टाइम वीडियोस बनाता रहूँगा, ताकि जितने मेंबर्स जो ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुके हैं Overseas Prime Block या ओवरऑल capital smart city में, उनको अपनी इन्वेस्टमेंट के हवाले से प्रॉपर फॉलोअप मिल सके। आप जी थोड़ा सा इमेजेस को रिवर्स करते हैं। This is image of July twenty one, as such कोई एक्टिविटी नहीं थी। मई ट्वेंटी वन कोई मेजर एक्टिविटी नहीं है। एंड जनवरी ट्वेंटी वन ओवरऑल जो ब्लॉक है उस पर पूरे ओवरऑल कोई एक्टिविटी नहीं है। अगर हम देखें ना रिसेंटली ब्लॉक जो प्राइम ब्लॉक में चेंजेस आए हैं, ये तो ये तो प्राइम ब्लॉक के है, लेकिन इसके ओवरऑल चेंजेस की अगर बात करें तो एक साल के अंदर अंदर बड़े सिग्निफिकेंट चेंजेस आए हैं, यानी आपको बड़ा क्लियरली काम नज़र आता है। और सबसे बड़ा चेंज जो इस रोड के यहाँ तक, ये ब्रिज कंप्लीट है तकरीबन, और इस रोड का भी यहाँ से काम स्टार्ट होगा। जब इसके अटैचमेंट यहाँ तक हो जाएगी, ये आगे आपको नज़र आ रहा है, ये थोड़ा सा पार्ट है बीच में जिसकी ब्राउनिंग का काम रहता है। जब ये वाला पार्ट कनेक्ट कर गया तो आपको यहाँ से एक डायरेक्ट एक्सेस मिल जाएगी Overseas prime के मेम्बरान को टुवर्ड्स एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट और टुवर्ड्स 400 फीट रोड जो यहाँ पे बन रहा है। ये ओवरऑल आज की डेट में Overseas Prime Block K का स्टेटस है। अब बहुत सारे बात करते हैं मेम्बरान, उस दिन I think मैं सामना को मेंबर है, उन्होंने कमेंट किया था कि ब्लॉक जी और ब्लॉक के की लैंड प्रोक्योर्ड है या नहीं है। तो अगर आप देखा जाए तो मैं काम की बात, रफ्तार की बात करूं तो जितना बड़ा ग्रुप है उसके लिए इतना बड़ा एरिया डेवलप करना, मैंने कहा एक महीने का काम है, इससे ज़्यादा काम नहीं हो सकता। लेकिन इसकी लैंड प्रोक्योरमेंट के लिए अगर बात की जाए तो अभी तक और कोई सिग्निफिकेंट चेंजेस आपको ऑन ग्राउंड नज़र नहीं आते, यानी कि आप कहते हैं कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे रैपिड चेंजेस आए हों। हाँ, यहाँ पे एक जो सिग्निफिकेंट चेंज है वो ये आपको ये रूम नज़र आ रहा है, इस जगह पे एक रूम बना हुआ है जिस पे एफ डी एच लिखा हुआ है, ये रूम बना हुआ है जिस पे एफ डी एच लिखा हुआ है। इसके अलावा एक यहाँ पे रूम है जिस पे एफ डी एच लिखा हुआ है। तो बज़ाहिर तो ये नज़र आता है कि यहाँ पे लैंड प्रिक्योर्ड है, लेकिन इस एरिया को नॉन डेवलप रखा गया है। There might be some issues and there might be not some issues. अब इस बारे में कोई चीज़ क्लियर अंडरस्टैंडिंग नहीं है क्योंकि सोसाइटी की तरफ से हमें इस टॉपिक पे ऐसा कोई चीज़ नहीं बताई जाती। बट देखा जाए इस चीज़ को अगर मैं अंदाज़ा लगाऊं अपने एक्सपीरियंस के लिहाज से तो ये लैंड प्रिक्योर्ड बनती है, क्योंकि यहाँ पे आपको प्रॉपर एफ डी एच की ब्रांडिंग के साथ ये रूम नज़र आएगा। यानी कि यहाँ पे छोटा सा सिक्योरिटी रूम होता है जिस पे ब्रांडिंग कर दी जाती है एफ डी एच की। इसके अलावा यहाँ पे एक रूम है जिस पे एफ डी एच की ब्रांडिंग की जा चुकी है ऑलरेडी। दो रूम्स हो गए और और भी यहाँ पीछे साइड पे रूम होंगे, जैसे यहाँ पे भी एक है। और अगर हम यहाँ पे देखें सेल रिवर के अपोजिट साइड पे यहाँ पे भी रूम है। इन सारे एरियाज़ पे एफ डी एच की ब्रांडिंग ऑलरेडी हुई हुई है। यानी अगर आप साइट विजिट करते हैं तो आपको प्रॉपरली यहाँ पे नजर आता है। अब यहाँ पे देखा जाए मास्टर प्लान पे यहाँ पे ऐसा कोई इस जगह पे कोई ऐसा एग्जिस्टेंस नहीं है, लेकिन यहाँ भी लैंड प्रिक्योर्ड है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखें यहाँ भी एफ डी एच की ब्रांडिंग हुई हुई है और लैंड प्रिक्योर्ड है। और अभी ऑन ग्राउंड जब फ्यूचर में जाके एक्सटेंशन होगी सोसाइटी की, यहाँ इस तरफ जाएंगे तो मैं उस हवाले से फ्यूचर में अपडेट कर दूंगा। फॉर the timing society के डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है कि मेन रोड यहाँ तक डेवलप्ड है, जे के ब्लॉक और J block totally fifteen percent developed हैं, बाकी नॉन डेवलप्ड हैं। आज की डेट में करंट स्टेटस ये है और आज की डेट है fifth of January twenty twenty one. आगे जब इसमें चेंजेस आएंगे मैं इंशाल्लाह उसके हवाले से भी सेपरेट वीडियो बना दूंगा। Again back to real time footage. इस वीडियो में स्टार्ट में एक्सप्लेन कर दिया कि फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी लोकेशन क्या है एंड सेकंडली ओवरऑल डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। ओवरऑल अब थर्ड पॉइंट आता है कि इसमें किस साइज़ के प्लॉट्स हैं। अब पूरे ब्लॉक जे में जितने प्लॉट्स हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल तीन स्ट्रीट्स हैं, टोटल गिनती के प्लॉट अगर काउंट किया जाए तो तकरीबन एटी के आसपास प्लॉट्स बनते हैं। और ये जो प्लॉट्स हैं तमाम के तमाम प्लॉट्स दस मरला के हैं, माँ सिवाय कुछ कॉर्नर प्लॉट के जो विद एक्स्ट्रा लैंड होंगे। तो सोसाइटी की तरफ से जब उनकी बैलेटिंग की जाएगी तो जो बारह मरला के सोसाइटी की तरफ से कुछ प्लॉट एक्स्ट्रा सेल कर दिए गए होंगे उन प्लॉट्स को यहाँ पे लोकेशन अलॉट कर दी जाएगी। सोसाइटी की तरफ से ओवरऑल जो नंबर सेल किया जाता है वो बड़ा कैलकुलेटेड नंबर सेल किया जाता है, यानी कि कुछ प्लॉट सोसाइटी जानबूझ के अपने पास रखती है, उनको ऐसे रिजर्व प्लॉट रखती है फॉर विलास। जैसे ही मैप लॉन्च किया जाता है तो आप देखते हैं कि हर मैप के ऊपर जब भी प्रीवियसली भी लॉन्च किया गया था ओवरसीज़ ईस्ट का मैप, या इससे पहले अभी ये Overseas Prime का मैप लॉन्च किया गया था जब इनिशियली, तो साथ ही विलास के लिए जो ब्राउन बॉक्स के तौर पर लगा कर डेडिकेट कर दिया जाता है कि ये प्लॉट सोसाइटी के पास अपनी मलकियत है, अभी इसको सेल नहीं किया गया, ना इनकी लोकेशन आमतौर पर मेंबर्स को अलॉट की जाती है। फ्यूचर में जाके सोसाइटी की तरफ से कुछ फेवर बेस्ड लोकेशन ये अलॉट की जाती हैं, या फिर इन पे विलास की कंस्ट्रक्शन की जाती है, जैसे कि block H overseas prime block में आज की डेट में कंस्ट्रक्शन हो रही है और ब्लॉक जी में भी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई है विलास की, ब्लॉक सी में भी कुछ विलास पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट है, डिमार्केशन हुई है। इन तीन ब्लॉक्स के अलावा अभी ब्लॉक एफ में भी सुनने में आ रहा है कि दो कनाल के विलास पे सोसाइटी की तरफ से दो कनाल और चार कनाल के विलास पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की जाएगी अपने ओन पे, जो सोसाइटी की तरफ से विलास बनाकर सेल किए जाते हैं। तो ओवरऑल अगर काउंट किया जाए तो Overseas Prime Block को लास्ट ईयर लॉन्च किया गया था अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी, लास्ट ईयर नहीं लास्ट ईयर लास्ट ईयर अभी तकरीबन नेक्स्ट ईयर आगे ट्वेंटी ट्वेंटी टू। तो अभी इसमें अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके अब तक जो टाइम गुजरा है that is around sixteen months, सोलह महीने का टाइम गुजरा है और इस टाइम फ्रेम के दौरान अभी तक सोसाइटी की तरफ से बड़े रैपिड तरीके से डेवलप किया गया तमाम के तमाम ब्लॉक्स को, माँ सिवाय block J, block K, block L और एम को तो सेल ही नहीं किया गया, तो उनकी ऐसे कोई डेवलपमेंट की सेंस ही नहीं बनती। लेकिन बाकी जो ब्लॉक सेल किए गए हैं उन ब्लॉक्स पे बड़ा रैपिडली काम किया गया है। ए ब्लॉक को सेल नहीं किया गया था, उस पर भी बहुत ज़्यादा स्पीड से काम हो रहा है, इसलिए ब्लॉक जे और ब्लॉक के पे भी सोसाइटी को उसी तरह फोकस करना चाहिए। होपफुली हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में यहाँ पर डेवलपमेंट की पेस काफ़ी अच्छी हो जाएगी। Well viewers, this was it from today. अगर आप capital smart city या लाहौर smart city में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solution dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।